सो हैं दिसीज प्रवात रेंजन स्वागत करतामरे आज की इस नए यूट्यूब क्लास में जिसमें जेई बिन माथमेटिक्स का पीवाई क्यू प्लस कॉंसेप्स दोनों ही कवर कर रहे हैं तो अगर अभी तक अपने स्पूल में पिर कहीं भी 11-12 mathematics कुछ नहीं पढ़ा दिन आपके लिए सीरीस का थी बड़ी ई रहने वाला है और अगर यछ hab पॉलो कर चुके हो या पिर आपने स्पूल में फिर कहीं से भी 11-12 Mathematics पढ़ रखा है और जहीं में की प्रपरेशन कर रहे हो दिन आप इस सीरीज के साथ continue कर सकते हो इस सीरीज में अल्रेडी हमने तीन चैप्टर्स कवर कर लिया अब यह क्वर्टर्टिक एक्क्वेशन, सिक्वेंस्टरीज, डिटर्मिनेंट्स, फंडमेंटल ऑफ मतेमाटिक्स आज हम चौथा चैप्टर में फिनिस करेंगे हर चैप्टर में ओर इन आवरिज 30 क्वेश्चन पीवाई क्यू के फॉर्म में हम देख रहे हैं जिसमें हर एक इस क्वेश्चन को दस-दस क्वेश्चन की तीन पार्ट से ब्रेक करें जैसे में हमारे पास 31 क्वेश्चन हैं पहले पार्ट में हमने क्वेश्चन नमर 1 से 10 तक किया दूसरे में 20 तक किया और आज के इस फाइनल लाश्ट वीडियो में 21 से फाइनली 31 तक खत्म कर देंगे अब ये question कर कहां से रहे तो हमारे पास competition नाम का book आता है मोहित ज्यागी सर और उनकी team की तरफ से जिसमें on an average per chapter 30 PYQ questions देखने को मिल जाते हैं इस 30 question में आपके उस chapter के सभी concepts cover करा दिये जाते हैं और एक concept के उपर कम से कम बार question repeat किया जाता है तो पढ़ाने के point of view से book काफी बढ़िया है ताकि हम कम से कम questions में लगबग सारे concepts cover कर पाएं और जो students exam से कुछ दिनों पहले question practice के तुरू revision करना चाते हैं कि हर concept से कम से कम एक question तो practice कर ही लो देन आपके लिए भी book काफी बढ़िया रहने वाला तो अगर ये book purchase करना देने इस book का Amazon link नीचे description में दिया गया है फिलाल अगर आज के इस वीडियो में आगे बढ़ें तो सबसे पहले आज के इस वीडियो में question number 21 से 31 की तरफ move करेंगे तो चलिए आज के पहले question question number 21 के साथ चालो करते हैं बढ़ सबसे पहले जरूरी बात कि बड़े ही अराम से इत्मिनान से दीमे दीमे गती से question को पढ़ेंगे जल्दी बाजी कुछ नहीं करना है क्योंकि जितना जल्दी जल्दी करोगे उतना question गलत होने के chances ज्यादा होते हैं तो दीमे दीमे गती से अगर आगे बढ़ें तो अपने पास दो matrix A और B के form में दो equation है A plus 2B और 2A minus B इन दोनों matrix से अपने को A और B का value निकालना है ठीक है फिर इसके बाद बोला गया है कि trace of A minus trace of B बताईए अब trace क्या होता है तो किसी भी matrix का diagonal elements जो होते हैं उनका sum को हम trace कहते हैं तो अपने पास दो variable है A और B और दो equation भी दिया गया है एक equation यहाँ एक equation यहाँ तो दो equation से दो variables find कर लेंगे A और B A और B find करने के बाद दोनों का trace निकालके minus कर देंगे तो पहले तो मुझे दिख रहा है इन दोनों equation को मैं क्या कर सकता हूँ यह कर सकता हूँ क्या A plus 2B plus 2 times of 2A minus B देखो जांसे A plus 2B plus 2 times of 2A minus B अब यहाँ से देखो 2B और यह 2 minus B तो यह B और यह कटेगा तो बचेगा A plus 4A equals to 5A ठीक है अब 5A का value निकालों यानि कि इतना plus 2 times of this matrix मुझे करना है अब देखो हर value को मुझे plus करने की जरूत नहीं मुझे सिर्फ in positions पे जो value आएंगे सिर्फ इन की जरूत है क्योंकि मुझे सिर्फ diagonal elements चाहिए ट्रेस निकालने के लिए सिर्फ diagonal elements की जरूत है तो सिर्फ in places पे देखूंगा देखो 1 plus 2 into 2 ठीक है 2 times यह वाला matrix है तो 2 into 2 तो यह हो जाएगा 5 ठीक है दिन यहां minus 3 minus 3 plus minus 1 into 2 यह हो जाएगा अपने पास minus 5 यहां इन places को मैं छोड़ रहा हूँ अब इस place पे देखता हूँ क्या आएगा अपने पास 1 plus 2 into 2 यहां भी आगे अपने पास 5 अब 5 A का value इतना है तो A का value अगर मैं लिखूं तो 5 से divide कर दूँगा यहां भी 5 से divide करूँ तो अपने पास आ जाएगा 1 minus 1 1 1 minus 1 1 यह अपने पास diagonal elements आ गए A के अब यहां से अगर मैं B का भी diagonal elements मुझे सिर्फ निकालना है ठीक है तो अभी आप ध्यान से देखो अगर मैं इसमें A का value put करूं तो आप एक तरीके से यह कह सकते हो क् सबी को थोड़ा clear करूं यहां से A हटाओ आप इधर minus A कर दो ठीक है तो टूबी का value सिर्फ diagonal elements देखना है क्या करना है this minus A का value आया तो पहले यहां diagonal element पे क्या आएगा 1 minus यह 1 तो यह हो गया 0 यह बीच वाले diagonal element पे क्या एगा minus 3 minus 3 minus 1 ठीक है minus कर रहे है यह वाला matrix जो अधर दिया गया है minus A कर रहे है तो यह उस matrix से value minus यह अपना यह value है तो यह हो गया आपने पास minus 2 then यह last वाला 1 minus 1 यह हो गया आपका 0 अब यह 2 भी है divided by 2 करूंगा इधर भी divided by 2 तो यह हो जाएगा minus 1 तो देख लो यह trace of A क्या है इन सभी का sum तो यह 1 minus 1 तो 0 हो गया बचा सिर्फ 1 और trace of B क्या है trace of B अपने पास minus 1 पूछा क्या है trace of A minus trace of B यानिकी 1 minus minus 1 equals to 2 ठीक है तू यहां अपने पास option number 2 21 का option number 2 21 21 अपने पास कहां गया 21 का option number 2 हो गया तीजी सा question है समझाने में time लग रहा है वरना अगर करो तो बढ़े आराम से हो जाएगा next question question number 22 की तरफ बढ़ें तो if A and B are two non-zero matrices such that A square plus B equals to A square B अब यहां से कुछ A square बगेरा में कुछ-कुछ relation हमसे पूछ रखा है तो यहां देखो पहले क्या लिखा है कि A और B दो non-zero matrices है ठीक है अब इससे मुझे और कुछ पता लग नहीं रहा है मुद्दे की बात बस यह है कि मुझे यह दो relation दे रखा है तो जो करना एक्चली दो नहीं एक ही relation दो तो यह से एक relation के ओपर ही जो कर सकते हो मुझे करना है तो मैं क्या करूंगा सबसे पहले तो लिखूंगा जो दिया गया है इसकोर बी प्लस बी यह न सौरी एसकोर प्लस भी इक्वल्स टू एसकोर बी जी वही है इतना लिखा गया है अब इसके बाद मैं सोच रहा हूं कि क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या आगको यहीं एसकोर बलस बी माइनस एसकोर भी इकवल्स टू इदर नल मै्ट्रिक्स बचेंगा लेको नॉर्मलन नंबर होता अगर एक्सस्कोर प्लस एक्स्कोर एक्सस्कोर य इससे इधर लेके आते ली इधर जिरो बच जाता तो इसे अगर इधर लेके आते हैं तो इधर 0 बच जाता लेकिन मैट्रिक्स के टर्म्स में 0 का मतलब क्या होता है नल मैट्रिक्स ठीक है यह हम समझ रहें यहाँ A2 भी है दोस्त छोटी छोटी गलतिया है इंगर करिएगा अब यहां से मैं अगर चाहूं तो क्या मैं A2 common ले सकता इसे वैसी normal number x into 1 equals to x होता है x square into 1 भी x होता है इसके लिए यह 1 का value क्या होता है इसके लिए होता है identity matrix तो A2 I equals to A2 तो यहां से जब A2 common लोगा तो I बचेगा अपने पास और यहां से common लोगा तो B बचेगा plus B अभी मैं क्या सोच रहा हूँ ना कि अपने पास यह I minus B आया है ठीक है तो अगर मैं कुछ negative time यहां मैं माइनस I अगर लेकर आ जाओं ठीक है यहां माइनस I लेकर आ जाओं तो इधर भी माइनस I आ जाएगा मतलब दोनों साइड में ने माइनस I एक तरीके से include कर दिया है LHS और RHS दोनों में तो यहां से अपने पास A square I minus B प्लस यहां से I common लोगा एक तरीके से one common लोगा इनका one का मतलब I ही तो होता है यहां से minus I common लोगा ठीक है क्योंकि अगर minus I common लोगा तो यहां I minus B का form बन जाएगा अब यहां से A square minus I यहां से common लोगा I minus B equals to minus I अब यहां से minus निकालूँगा तक ही यह minus cancel हो जाए तो यह बन जाएगा B minus I equals to अपना I ठीक है एक relation यह बना है एक relation और अगर मैं बनाने की कोसिस करूँ वापस से लिखता हूँ जो दिया गया है A square plus B equals to A square B ठीक है अब B मुझे क्या दिख रहा है कि मैं चाहूँ तो सभी B वाले terms को एक तरफ ले जाकर A square equals to यहां से अगर ले जाओं हुआ है यहां से अगर मैं B common ले लूँ है A square अगर common ले लूँ है इधर बचेगा A square minus आई और इधर भी देखो इसका यह क्या है B यह एक्चली आई इंटू B ही तो लिखा गया है तो A square यहां भी आपका इधर आएगा अप देखो इसे ऐसे लिख सकते भी मैं आई को मैं नीचे लेकर चला जाओं ठीक है A square आई इसे अगर नीचे लेकर जाओं तो A square by A square minus I equals to B अब यह अगर आप ज्यान से देखो इसे अगर मैं नीचे लेकर चला जाओं A square minus I इसे भी तो मैं बोल सकता हूं ना I into A square I को आप इधर कहीं भी लिख सकते हो तो यह value अगर आप ध्यान से देखो I by A square minus I को मैं क्या लिख सकता हूं B minus A इधर A square अपने पास पहले से है यह हो जाएगा B A square minus A square equals to B तो B A square equals to A इसको इधर लिखाओंगा तो A square plus B एक तरीके से बोल सकते है A square plus B equals to B A square कुछ नहीं है A square plus B इधर है बी A square इधर है कुछ नहीं किया मैंने बस इधर उधर LHSRHS हो किया है अच्छा सुरू में A square plus B का value क्या दिया गया था A square B तो आप ध्यान से देखो B A square equals to A square B आया क्या और ऐसा कुछ option है क्या बिल्कुल है भाईया तो 22 का option number 4 next question question number 23 की तरफ चले तो बोला गया है कि अपने पास एक matrix है A जो कि 3 cross 3 matrix है यानि कि order 3 का square matrix है order 3 मतलब क्या जब भी square matrix बोलते हैं तो जितना रो और कॉलम तो पराबर होता है तो जितना रो या फितना कॉलम है उतना order कह देते हैं ठीक है कि यह आपका कुछ हो जाएगा ऐसा दिखेगा ना adjoint of 12 का power 4 दिया गया है अब देखो आप जानते हो कि अगर अपने पास कोई matrix है जैसे ए ठीक है इसका order 3 है मतलब 3 cross 3 है मारे पास square matrix है तो अगर मैं बोलू कि a के adjoint कब मुझे determinant चलिए तो यह हो जाता है a का determinant power में कितना जाएगा जितने का order है minus 1 तो यहाँ पर अपना हो जाएगा 2 एक तरीके से यह n- 1 होता है और यह value होता है ठीक है और अब अगर आप ध्यान से देखो कि अगर अपने पास a एक matrix है जिसका order 3 है दिन उसके adjoint का भी order 3 ही होगा तो अपने बस adjoint a का भी order 3 है अब यह adjoint एक नॉर्मल matrix ले लो जिसका order 3 है तो उसके adjoint का भी order 3 होगा similarly यह भी matrix का order 3 ही होगा ठीक है तो सब भी अपने matrix का order 3 ही रहने वाला है तो सबसे पहले में adjoint लेना है ऐसे लिखा यह गिया है अपने पास adjoint of adjoint of यह है अपने पास तो ध्यान से देखो जिसका भी adjoint होता है उसका determinants लिखते हैं तो हम अपने पास जैसे इसका adjoint लिए हमने इसका adjoint लिया तो आप लिखोगे जैसे एक adjoint था तो एक a determinant लिए थे हम लेंगे adjoint of adjoint of a का determinant यहाँ से यहाँ तक और order तो 3 होगा अभी हमने figure out कि इसका order भी 3 है तो 3 3-1, 2. अब क्या करना हमें? अब determinant लेना है अपने को इस matrix का, ठीक है? Adjoint of this matrix. तो लिखोगे Adjoint of A का, again order 3 है, तो 3-1, 2. और यह फिर पूरे का, देखो, इस determinant का खुद का पहले से square हो रखा है, तो इसका भी अगर आप square कर दो, तो यह power 4 हो जाएगा. 2 into 2 power 4. अब मैं किसका Adjoint लोगा? मैं Adjoint ले रहा हूँ, अब A का, तो लिखोगे A के determinant का square, और पावर 4 पहले से था, तो 2 into 4 यह हो जाएगा 8. ठीक है? और यह value किता दिया गया है? 12 का पावर 4. एक तरीके से बोल सकते हो, A square equals to 2L, और A equals to, under root of 2L, equals to, 2 root 3. अब पूछा क्या गया है? कि A inverse Adjoint है? क्या पूछा गया है? A inverse Adjoint of A. तो एक तरीके सी, यह अपने आपने आपने मैट्रिक्स है, यह अपने आपने मैट्रिक्स है, तो दो मैट्रिक्स का जब डिटर्मिनेंट लेना होता है, जो दोनों को multiply कर दोंगा, मतलब यह दोनों आपस सो multiply का determined था, मैंने दोनों का अलग-अलग determinant लेके determinant को multiply कर दिया, इसका determinant क्या होगा? 1 by determinant of A, बस inverse की वज़े से नीचे आजाएगा, और Adjoint of A का हम जानते हैं, जब 3 क्रॉस 3 का है, तो A का स्क्वाइर, मतलब 3 माइनस 1, तो यहाँ से यह 2 गया, यह अपने पास आया A, ठीक है? और A का value कितना है? 2 root 3, तो 23 का option number 1, 2 root 3, next question, question number 24, अपने पास पहले तो यहाँ पे Adjoint of Adjoint of 2A अगेरा कुछ-कुछ बोला गया है, तो अगर मैं इसे simplify कर दो, तो सबसे पहले तो इस matrix का मुझे निकालना है, तो Adjoint of 2A का square, क्योंकि 3 क्रॉस 3 matrix है A, तो Adjoint of A भी 3 क्रॉस 3 होगा, इसलिए 3 माइनस 1, 2, अब यह 2A का मु 2A का, यह square और पहले से square था, तो 2 into 2 is 4, अब ध्यान से देखू कि 2 जो आपका है, 2A के अंदर already multiplied है न, मतलब कि 2 आपके हर एक row column अगेरा में multiplied होगा, यह matrix के साथ 2 multiplied है, तो 2 हर एक row column में multiplied होगा, तो जब determinant लेते हैं, तो एक row से 2 common लेंगे, दूसरे row से 2 common लेंगे, तीसरे row से 2 common लेंगे, या फिर column wise भी लो, तो तीनों column से 2 आएगा, तो 2 into 2 into 2, 8 हो जाएगा, या फिर 3 रो से common लो, तो 2 into 2 into 2, 8 हो जाएगा, तो यहां से आप लोगे, इससे आप लिख सकते हो, आप 2 into 3, 8 निकल रहा है न, तो आप ऐसे लिख दो, 8 का पावर 4, इसके अंदर से तो मैट्रिक्स के अंदर मल्टिप्लाइड है, जब डिटर्मिनेंट लिया, तो मैट्रिक्स के अंदर 2 common लिया, तो 8 आया, अब उसका पावर 4 लगा हो एट, हो एट का पावर 4, ठीक है, और 8 का पावर 4 की जगा, हम क्या लिख सकते थे, 2 का पावर 3 का पावर 4 आया था, 8 क 2 का पावर 3, पावर 4 लगा हुआ था, 3 to 4, 12 एक तरीके से माल पास, 2 का पावर 12 आया बार, और फिर लगा दो डिटर्मिनेंट अफ एक पावर, 4, ठीक है, अब डिटर्मिनेंट अफ एनिका ले, अब सब से पहले यहां से देखो, कि मैं सोच रहाँ, इसमें से 5 फैक्टोर यूइल 6 factorial 7 factorial है, 5 factorial हमने पहले column से common लिया, पहले row से common ले रहे हैं, तो यहां हो गया 1, यहां हो गया 6, 1, 6, और यहां हो गया 6 into 7, यहां सेघ्प्रेटर्ण कॉमन ले बो, 1, 7, 7 into 8, यहां दो यहां सेवन फैक्टोरियल कॉमन दो वन एट एट इन टुन नाइन अब यहां सेवन फैक्टोरियल कॉमना थे यह दोनों तो कट गया अब इसको इसमें मैं सोच रहा हूँ ऐसे गवाँ इसको इसमें माइनस करो फिर उसके बाद इसको इसमें माइनस करों तो इसको कॉमन आया दोनों जगर से 9-7 इकोलस टू दो जो गया सुल्ला ठीक है अब इसके बाद इसको इसमें माइनस करो तो यह हो गया आपके पास यह 0 यह हो गया 1 और यह कितना है 7 इंटू 8 माइनस 6 इंटू 7 तो 7 कॉमन ले ले लेते दोनों जगा तो यह होगा 7 इंटू 2 इक्वल माइनस 14 फिर यह तो आगे मल्डिप्लाइगर मतलब नहीं 0 इंटू 0 जिरो हो जाएगा यह हो गया इक्वल्स टू तो डिटार्मिनेट डिटार्मिनेट ओफ ए आया आपने पास 2 तो लिग दोगे 2 का पावर 12 इंटू 2 का पावर 4 तो एक्वल्स दो का पावर 12 प्लस 4 इक्वल्स टू दो का पावर 16 अपने पास ओप्सन है 4 24 का 4 next question question 25 की तरफ अगर बढ़ें तो अपने पास एक matrix दिया गया है P matrix वैर alpha जो अपने पास है alpha एक कोई real नमबर है सपोस्टर्रे 바뀌 यह अपने पास ऐसे क्यो एक matrix टिर एक एक्वेल्स टूप के आई त्री sticky क्ले के आई अंचा आप ये आपको क्यों का ओल डर स्थ न ये पता लर्गा नहुना तो ध्यान से देखो कि इंटू क्यूए वेक वेल स्टू के आई त्री अब बीक ओल्डर कंटि 3 into 3 ठीक है आई का order क्या है 3 into 3 तो देखो यहां क्या order रहा होगा तो हम जानते हैं कि यह multiply दुनों आपसे तभी हो सकते जब यह दुनों order same हो तो यह 3 है तो यह भी 3 रहा होगा और आपका इसका जो order होता है यह 3 आता है यहां से और यह 3 आता है इसके यहां से तो यह 3 है यह भी 3 तो q का भी order आप बोलोगे 3 into 3 ठीक है अब p q equals to k i3 दिया गया है तो आप लिखो अब यह एक गिवन चीज है यहां p given है यहां p q equals to k i3 given है for some non zero k मतलब के हमारा zero नहीं है q23 का value दिया गया नहीं कि अगर q matrix बनाओ आग तो 2 3 मतलब के second row third column यहां का value दिया गया है यह कुछ values है यहां पर आएगा कहीं आपका q23 q23 का value माइनस k भाई ठीक है और mod of q मतलब आपका determinant of q दिया गया है k square by 2 यह कुछ चीज है given है और alpha square plus k square का value पूछ रहा है तो मैं सबसे पहले यहां क्या देख रहा हूं कि अगर मैं इसका determinant ले लूँ ठीक है तो mod of ऐसे देख लो दोनों साइड अगर मैं determinant डाल दूँ ऐसे यह हो जाएगा तो इसको separate कर दूँगा ऐसे और k आपके हर जगा multiplied होगा यहां पर यह 1 1 1 0 0 0 0 0 0 0 0 k जब हमने multiply किया तो अंदर जाने के बाद k के हर जगा मैं अब जब इसका determinant लेते हैं तो हर एक रो से इस रो से common के आएगा इस रो से common के आएगा इस रो से को मना आएगा तो टोटल के क्यूब हो जाएगा और वापस से 111 बज जाएगा क्यूंकि के के हमने common ले लिए हैं ठीक है तो यह आप बाहर निकाल लोगे के क्यूब इन्टू इसका determinant ठीक है अब इसका determinant क्या हो जाता है वरन देखलो ना वरन इसके बाट एक्सपैंड गरो तो वन वन इन्टूवन वन मैंनस जीरो बाकितो जीरो जीरो यह है तो के इन्टूवन था कि के इन्टूवन क्यूब दो आब यहां से determinant of q का वैल्यू दिया गया है कितना है k2 by 2 अरे यार यह के क्यूब के स्कुएर यहां से कैंसल करो ते बचेगा डिटर्मेंट पी इक्वल्स टू टू के यहां तक आ गए जी भई है यहां तक हम आ गए अब इसके बाद क्या इसके बाद मैं यहां देख रहा हूं कि वापस से अपने पास रिलेशन क्या दिया है पी क्यू इक्व मैं क्या क्यू को मैं सोच रहा हूं कि अगर दोनों साइड पी इन्वर्स मल्टिप्लाई कर दूं ठीक है यहां भी अगर पी इन्वर्स मल्टिप्लाई कर दूं यहां भी पी इन्वर्स मल्टिप्लाई कर दूं के तो आपका नॉर्मल एक कॉंस्टेंट है यह को आप ठीक है, I बनेगा, और I into Q, normal Q रहेगा, equals to K P inverse I3, I3 तो normal है मारा I1 के बराबर होता है, normal number जैसे 1 होता है, 1 को किसी से भी multiply करो वो खुदी होगा जैसे 2 into 1 2 होता है वैसे i3 को i को किसी से multiply कर दो खुदी वही रहेगा तो पहले यहां कुछ matrix नहीं था यह केक normal constant था इसलिए i3 लिख रहे थे अब यहां matrix आ गया तो i3 लिखने का मतलब नहीं बनता जैसे minus 3 है ठीक है तो 3 जब तक है मुझे यहां पर into 1 करने की जरूत नहीं लेगे न अगर 3 हटा दो तो इस minus के साथ 1 लगाना पड़ता है तो यह मेरे कहने का मतलब था अब के पी इन्वर्स पी इन्वर्स का फॉर्मूला क्या होगा बहिया तो हम जानते किसी भी यह हो जाता अपना adjoint of p by determinant of p ठीक है बहिया तो k into adjoint of p और determinant of p क्या है अपने पास 2k k से k गया बचा adjoint of p by 2 तो अपने पास एक और फंड यह सबसे पहले इन सभी चीजों का तो कुछ-कुछ यूज हुआ है लेकिन इसका यूज नहीं हुआ है तो मुझे q23 का value चाहिए ठीक है मुझे चाहिए इस position का value अब q basically है क्या क्यों अगर आप ऐसे मान लो यहां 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 कुछ-कुछ value है मुझे यह value चाहिए मुझे चाहिए यह value यह यह adjoint of p भी अपने आपने एक matrix होगा हूं यह आपका adjoint of मुझे basically क्या चाहिए adjoint of p वाला यह matrix है मेरा तो यह adjoint of इसका q23 मतलब इसका यह value by 2 मुझे यह चाहिए इस 2 को अगर अंदर लेकर जाओगे मुझे यह value चाहिए तो मुझे q23 का value मिल जाएगा ठीक है भाईया तो यह value मुझे कैसे मिले गए यह क्या है पहले तो यह circle लिकालो फिर बाद में 2 से divide करते रहेंगे तो को फिलाल अभी हम बाहर ही लिखते हैं तो मुझे यहां से क्या चाहिए एड्जॉइंट of p23 ठीक है अब एड्जॉइंट क्या होता है एड्जॉइंट होता है आपका जैसे p का एड्जॉइंट मतलब देखो एड्जॉइंट कैसे निकालते है सबसे पह कोफेक्टर का ट्रांसपोज लूगा तो उताता जैसे मेरे हे ड्जॉइंट होता है यह क्या तो मुझे कोफेक्टर चाहिए यह transpose लेने के बाद यही co-factor adjoint में convert हो जाता है तो co-factor जो मेरा 3,2 रहा होगा इसी का transpose लेने के बाद वो adjoint of row और column interchange जो के 2,3 बन गया होगा तो मुझे basically यह चाहिए जिसे मैं 2 से divide कर दूँगा तो मुझे q2,3 मिल जाएगा समाज रहे हो अभी तक नहीं समझे देखो मैं यह बोल रहा हूं कि अपने को q2,3 का value पूछाए मतब कुछ-कुछ दिया गया है माइनस k by 8 के form में तो q2,3 का value निकाल देता हूँ अब q equals to adjoint of p by 2 है तो q equals to adjoint of p by 2 तो constant है उसको थोड़े दिर के लिए side बे रखो तो जो q2,3 होगा वही adjoint of p,2,3 यह location होता है जो q2,3 होगा वही adjoint of p,2,3 होगा बस उसको 2 से divide कर देंगे तो मुझे चाहिए adjoint of p,2,3 अब adjoint क्या होता है adjoint of p क्या होगा? p matrix के co factor का transpose और transpose क्या होता है? row और columns interchange होते हैं तो अपना co factor 3,2 रहा होगा तब ही इसका transpose लिया हमने तो यह आपका adjoint बन गया co factor normal फिर transpose लेने के बाद co factor की जगा adjoint लिख देते हैं और यह आपका transpose होने के बाद row और column interchange होके 2,3 हो जाता है ठीक है? तो adjoint of p2,3 कुछ नहीं रहा था अपना 3,2 वाला co factor रहा था मतलब यहाँ वाला value 3,2 क्या होता? 3rd row, 2nd column यह मुझे इस position का co factor चाहिए co factor क्या होता है? minor into minor into minus 1 का power i plus j यह हमारा co factor होता है तो co factor 3,2 equals to minor of 3 into 2 मतलब यहाँ का मुझे minor चाहिए यहाँ का मुझे minor चाहिए और यहाँ का minor क्या होता है? इस column इस row को हटाओ, यह into यह minus यह into 3 alpha plus 4 ठीक है? तो co factor हो गया अपने पास 3,2 का co factor कितना है? 3 alpha plus 4 और minus 1 का power i plus j i का value क्या है? i का value अपने पास 3 है और j का value 2 है तो i plus j, 5 हो गया minus 1 हो जाएगा, तो minus से आप multiply कर दो normal तो अपने पास co factor आ गया, तो c, 3, 2 ही अपना adjoint of p, 2, 3 है इसका value minus 3 alpha by 4 और q, 2, 3 क्या है? अपने पास इतना by 2 ठीक है? तो इसका value क्या दिया गया है? q, 2, 3 का value अपने पास दिया गया था कितना है? minus k by 8 ठीक है? minus minus आप cancel करो minus minus आपने cancel किया, और इसके बाद 2 से cancel हुआ या आया, 4 अपने पास तो यहां से इधर लेके जाओ, तो 12 alpha plus 16 equals to k k का अपने पास एक value आ चुका है, अपने पास कुछ और पहले एक relation आया था क्या? determinant of p equals to 2k अपने पास यह relation भी है यह भी अपने पास पहले आया था तो determinant of p तो मैं normal निकाल सकता हूँ न? determinant of p मैं normal निकाल सकता हूँ कोई बड़ी बात नहीं है उसको मैं 2k के बराबर कर दूगा determinant of p निकालो इस row के about अगर expand करें या फिर चलो इसके about expand करते क्योंकि मुझे यह sorry मैंने गलती से row बोदी यह column है आपका यह row है अब इस row के about करना मुझे इस row के about करूँ कि यह आपका 0 है ठीके तो दो ही terms का मुझे अपने का तो पहले 3 3 लोगे आपका यह row sorry यह column बार बार इससे row क्यों बोदी तो यह column यह row हटेगा आपका आएगा minus alpha 3 into minus alpha और यह तो 0 हो गया ठीक है अब इसके बाउट लू तो minus of आपका minus 5 into यह हटा दो यह हटा दो 3 alpha ठीक है 3 alpha plus 4 चलो यहाद अगो गया इसे मैं क्या रिकोंगा minus 3 alpha यह minus minus यह plus अब इसे plus 5 लिख दो तो यह plus 15 alpha plus 20 equals to यह हो गया 12 alpha plus 20 12 alpha plus 20 तो 6 alpha plus 10 तो यहां से मैं देख सकता हूँ कि k का value यह भी आया है और k का value यह भी आया है तो एक तरीके से 12 alpha plus 16 equals to 6 alpha plus 10 यहां से alpha alpha minus करोगे तो आपके पास आएगा 4 6 alpha equals to minus 6 तो alpha equals to minus 1 ठीक है alpha equals to minus 1 आया हम पने पास तो k का value कैसे निकालूंगा alpha का value अगर minus 1 आया है तो k equals to यह हो जाएगा minus 6 plus 10 equals to 4 अब पूछा के अपने से alpha square plus k square यानि की minus 1 का square plus 4 का square equals to 1 plus 16 equals to 17 इसका answer लिख दो 17 25 का answer 17 5 question हो गया है 6 question और बचा है हमारा chapter खत्म होने वाला है question number 26 अपने पास एक matrix दिया गया है यह matrix where x, y, z are real numbers x, y, z अपने पास real numbers है such that x plus y plus z is greater than 0 मतलब x plus y plus z एक positive number है ठीक है भाईया अभी यहां से मुझे और क्या दिख रहा है कि x, y, z का value आपका 2 दिया गया है a square का value आपका i3 दिया गया है ठीक है a square का value आपका i3 दिया गया है then the value of आपका x cube plus y cube plus z cube का value पूछा है जी भाईया तो एक तरीके से आप ध्यान से देखो तो a square को अगर i3 लिखना हो आपने a square को कैसे लिखोगे x, y, z a square को को इसी टम को लिखना है एक्स वाई जेड वाई जेड एक्स ओर अपने पास जेड एक्स वाई यह वैल्यू कित्ता दिया गया है अपने पास i3 के बराबर दिया गया है आई तरी मतलब 111000000 यह गिवन था यह मैंने लिख लिए ठीक है तो सबसे पहले ए गिवन था और यह अपने पास इक इस अभी तक मैंने कुछ नहीं किया है देखो अभी मैं यह भी नहीं सोच रो क्या निकालना है क्या करना पहले जो गिवन है मैं वह से लिख रहा हूं तो यह गिवन था इसे मैंने एक्सपैंड कर दिया एस्प्वाइर को एंटू एक के फर्म में लिख दिया और यह आई गि तो ध्यान से कुछ भी नहीं है क्वेशन देखने में कॉंप्लेक्स लग रहा होगा सबसे पहले एक्सपैंड करने के बाद और तो कुछ अपने पास है नहीं अब यहां से एक रिलेशन गिया है जो कभी अगर काम आयेगा तो इस रिलेशन को मैं ध्यान में रखूंगा अब इसके पुट कर दूँगा और यह x3, y3, z3 मुझे बनाना है क्योंकि यही पुछा गया है तो और तो कुछ ऐसा step है नहीं कि मतलब इसको भी भाईया पहले कर लेते इसको भी पहले कर लेते और कुछ है नहीं जो पहले कर लेते हैं पहले ही मुझे इसे expand ही करना पड़ इसके बाद यहां से यह xy, yz, zx, बाकि अगर टम्स को भी देख लो तो यह भी यह xz, yx, zy, वही टम्स बन रहे हैं, यहां भी आपका yx, zy, xz यहीं सभी टम्स बन रहे हैं, मतलब ध्यान से देखो ने, एक पैटर्न दिखेगा आपको, 10000100001, जहां आपका 0 है, वही सारे टम्स दिख रहे हैं, तो यहां भी आपका वही टम्स, यहां भी वही टम्स दिखेगा, इन दो जगरूपे आपको यह वाला टम्स दिखेगा, जहां 1 है, जहां 1 है, आपको यह बलोडम दिखेंगा देखो जैसे बीच ऒलातम में देखों तो इसे और 실्ज भाइ करोंगा वाइब स्कुार अगर देखहलो जई स्कुार फ्लस एग्स डेत्व तो मुझे बस दो रिलेशन मिला है यहां पर एक स्कुअỉ E इसे multiply करूंगा y square plus z square plus x square से यहां अगर देख लो z square plus x square plus y square तो मुझे बस दो relation मिला है यहां पर x square plus y square plus z square equals to 1 और x y plus y z plus z x equals to अपने पास है कितना 0 अच्छा यह relation जानते हो कि x plus y plus z का whole square equals to x square plus y square plus z square plus two times of x y plus y z plus z x बिल्कुल वही है यह तो normal a plus b plus c का whole square का formula है तो यहां से आप देखो इसका value कितना आया है 1 plus 2 into इसका value कितना आया है 0 तो यह कितना हो जाएगा 1 अब इसका अगर मैं square root ले नूँ तो x plus y plus z equals to plus minus 1 मतलब एक होगा आपका 1 और एक हो सकता है minus 1 लेकिन पहले ही बोल दिया गया अब यह relation यूज हो रहा है x plus y plus z is greater than 0 मतलब positive number है तीनों को सम करके तो negative number कैसे आ गया तो हमारा सिर्फ एक answer होगा वह होगा प्लस वन एक plus y plus z का एक fix value आ गया 1 ठीक है यहाँ पर लिख दूँ यह हमने अभी तक निकाल लिया अब मुझे क्या बोला गया है देखो यह तो मैंने यूज कर लिया यह भी उज हो गया यह भी कही न कहीं उज हो गया पस यह एक छोड़ा सा टम रह गया है और यह मुझे create करना तो देख रहा है क्यूब अगर है तो कहीं न कहीं मुझे क्यूब का कुछ रिलेशन निकालना होगा एक्स प्लस वाई प्लस जेड का होल क्यूब अपको एक्सपैंड अगर करने आता है तो ठीक है वरना कई लोगों को इसका फॉर्मुला नहीं पता बट एक फॉर्मुला जो हम अकसर जेइबन की इस्क्वाइर माइनस और एक्सवाई य प्लस य जेड प्लस जेड एक्स है अगर अभी तकी फॉर्मुला नहीं पढ़ेते तो अब पढ़ लीजे क्या है एक्यूब ब्लस बिक्यूब फ्लस फॉर्मेट है तीन टाम से उन टीनों का इंडिविजियूल आपका क्यूब है माइनस ओफ ट्री टाइमस ओफ टी माइनस ओफ ट्री टाइमस ओफ सभी का रे यार उस्त दिख्क्त हो गया को ओ शर्टी को गया कि विडियो रिकॉर्डिंग तो चालू है न विडियो रिकॉर्डिंग चालू है आगे बढ़ते हैं माइनस ओफ ट्री टाइमस ओफ एक्स वाइजेड तो एक तरीके से आपके सब्सक्राइब करें और यहां आपका दो दो टम्स का कॉंबिनेशन में प्लस करके यहां फाइनली माइनस अब देखो मुझसे यह पूछा गया है ठीक है अब आपने पास एकस वाइजेड का दिया गया है वेल्यू 2 तो माइनस 3 इंटू 2 हो जाए आपका 6 एकस प्लस वाइजेड का वेल्यू हम आल्रेड़ी 1 निकाल चुके थे उपर ठीक है x square plus y square plus z square भी हम अल्रेडी आपका 1 ही था ना अपना अपना ये भी 1 है और ये भी 1 है और ये वाला टाम 0 है तो ये तो 1 लिख दिया आपने यहां से ये 1 हो गया माइनस ये 0 हो गया तो x cube plus y cube plus z cube equals to यहां से तो आगया 1 माइनस 6 इधर जाके हो जागा प्लस 6 equals to 7 तो answer हो गया अपना 7 ठीक है 26 का 7 next question question number 27 अभी अपने पास दिया गया एक matrix है A matrix जिसमें एक relation लिया गया i2 plus a i2 minus a का inverse equals to a b minus b a और 13 a square plus b square का value पूछा गया है तो काईदे से बस given चीज एक ही अपने पास relation एक ही है इसी में कुछ छेरचार करना है और i2 अपने को पता है अपना identity matrix order 2 का मतलब 1 0 0 1 यहां से पर plus 1 और minus a करकर यह कुछ value निकालना है और उसके बाद अपना value पूट करकरके अपना a square plus b square निकालना है तो देखो दिया क्या गया है i2 plus a i2 minus a का inverse equals to a minus b ba यह पूछा गया है अब अगर आप ध्यान से देखो तो क्या अगर मैं इसका determinant लेना चाहूं तो ले सकता हूं बिल्कुल ले सकते हैं या क्यों नहीं ले सकते हैं कि बिल्कुल ले सकते हैं अब अगर ध्यान से यह अपने अपने एक matrix है दो matrix का product है क्योंकि add करने के बाद भी तो एक matrix ही बनेगा तो दो matrix का product है तो मैं इसे individual matrix का determinant लेके उनका product भी कर सकता हूं आप i2 plus a और i2 minus a का inverse का determinant इन दोनों matrix का individual determinant लेके उन दोनों को multiply कर दियो और इसका determinant क्या हो जागा a square minus minus b square बतला plus b square तीक है अभी यह ऐसे है ना जानता हूं जब यह inverse मे रहता है तो इससे आप नीचे लिख सकते हूं इस तरीके से divide करके i2 minus a का determinant यह inverse हटता है तो नीचे आ जाता है तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं बिलकुल भीया ऐसे हम लिख सकते हैं तो अपना इसका determinant ले ले लेते हैं फिर एक बार इसका determinant ले ले लेते हैं दोनों को divide करते हैं कि अपने पास a square plus b square का value मिल जाए ना चलो करते हैं पहले i2 plus a तो i2 plus a पहला वाला यह उपर वाला क्या हो जाएगा यह मैं निकाल रहा हूं तो यह 1 plus 0 हो गया आपका 1 फिर यह 0 प्लस माइनस टैन थीटा हो गया माइनस टैन थीटा similarly यह टैन थीटा है जीरो यह हो गया टैन थीटा बाइटू और यहां से यह 0 प्लस 1 हो गया 1 इसका determinant लेना चाहूं तो यह बन जाएगा यह 1 plus 10 square theta by 2 ठीक है तो यह उपर वाले टम को लिख देता हूं 1 plus 10 square theta by 2 नीचे वाला टम निकाल के देखता हूं i2 minus 3 तो देखो i2 minus यह मतलब 1 minus 0 यह आपका 1 ही रहेगा फिर आपका 0 minus 10 theta यह आपका plus 10 theta बन जाएगा देन आपका 0 minus 10 theta by 2 यह minus 10 theta by 2 हो जाएगा and 1 minus 0 1 रह जाएगा इसका डिटर्मिनेंट लो तो 1 into 1 यह अभी हम इसका ले रहे हैं नीचे वाले का 1 into 1 1 minus 10 square theta minus minus 10 square theta तो यह भी हो जाएगा 1 plus 10 square theta 1 plus 10 square theta by 2 basically यह दोनों cut-shut जाएगा और यह value कितना दिया गया a square plus b square कटने चटने बाद आगया 1 तो a square plus b square का value 1 आ गया 13 into 1 का value हो जाएगा 13 27 का अंसर 13 next question question number 28 की तरफ अगर हम बढ़े हैं तो अपने पास बोला गया है कि if the matrix A अपने पास एक इसका final value इतना है for some real numbers alpha and beta then beta minus alpha कुछ नहीं करना है देखो a का value दिया गया है a का value दिया गया है a का power 20 निकालना है आपको अब कैसे निकलेगा इतना बड़ा number बताता हूं pattern देखना है a का power 20 निकालना है फिर आपको a का power 19 निकालना है हर एक term को alpha से आपको multiply करना है फिर a तो दिया ही गया है उसको बीटा से multiply कर दो सभी को sum कर दो आपको यह values मिल जाएंगे आप जहाँ जहाँ alpha बीटा है यह अपने आपने एक 3 cross 3 matrix बनेगे ना तो जिन जिन टम्स में alpha बीटा है यहाँ से value पूट करो और एक एक कवेशन बनाओ alpha बीटा में आपको relation मिल जाएगा alpha और बीटा आया माइनस कर दो बीटा माइनस alpha तो चलो करना चालो करते हैं पहले a का power 20 अगेरा निकाले तो a का value पहले लिखते हैं 1 0 0 0 2 0 3 0 माइनस 1 अब पहले तो अब a स्क्वायर निकालों कि यहां गरों के 1 0 0 0 2 0 3 0 माइनस 1 1 इंटू 1 1 बाकी दोनों टम्स जीरो यह तो अगया वन यहां अगर जाओ तो 1 इंटू 0 0 बाकी दोनों टम्स जीरो यह आगया जीरो ठीक इस तरीके से 1 इंटू 0 0 बाकी टम्स ऐसी 0 है सभी के आपस में 0 ओके 0 हो गया ठीक इस तरीके से यहां भी अगर जाओ तो यह भी 0 यहां पर अगर जाओ तो यह 0 इंटू 0 2 इंटू 2 2 का स्क्वायर ठीक है और फिर 0 इंटू 0 यह 0 हो गया फिर इस तंप पर अगर जाओ जिरो इन्टु जिरो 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 यह भी जिरो हो गया यह हो गया आपका वन इंटु ठीए ठीए फिर उसके बाद आपका आएगा जिरो इन्टु जिरो जिरो त्री लिको जिरो फिर यह माइनस त्री यह भी अपने आप में जिरो हो गया यहां पर त्री इन्टु जिरो जिरो इन्टु जिरो माइनस वान इन्टु जिरो जिरो फिर यहां जिरो जिरो माइनस वान इन्टु माइनस वान हो गया वन ठीक है जिरो 2 स्क्वारेज जीरो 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 वन और यहां से अगर मैं मुल्टिप्लाई करू तो एको यह है वन जीरो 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 टू जीरो तीन जीरो माइनस वन अब यहां से मैं अगर देखि रहेंगी कोशिस करूं तो 7-21-11 बाकि टorno-0 गर यहां singlehelium इसको छीडिव ए एकर तो ह्यो क्यों है यहां दो आपपए यह gjुक्तेश्पी ठीक है, ठीक है, यह तरी हो गया अपना, अब इसके बाद यहाँ पर आपका term वापस से वही आया गया, 0 अगर मल्टिप्लाइगर करके 0, यहाँ 0 यह माइनस वाँ, तो एक तरीके से आप अगर देखो, तो अपने पास जो pattern बन रहाँ ना, ध्यान से देखो, A क्या है, 1, 0, 0 0, 2 का power, A का power अगर N लो, तो 2 का power N है, ठीक है, और यहाँ आपका आएगा 0, यहाँ पर आप order even case लेके चलना, इसके बारे में बताता हूँ, यहाँ 0, और यहाँ आजाएगा आपके पास, minus 1 का power B, N, यहाँ अगर आपका N का value odd है, तो आएगा 3, N अगर आपने पास even है, तो आएगा आपके पास 0, ठीक है, तो अब ध्यान से देखो, यह अपने पास A है, यह है A square, देख लो, सभी जगा, कहा-कहा फंड़ा लगा है, 2 का power N, 2 का power 1, 2 का power 2, 2 का power 3, minus 1 का power N, minus 1, 1, minus 1, पिर यहाँ order even होते हैं, 3 और 0, 3, 0, 3, pattern मिल गया, अब लगाओ, इसी pattern पे अपना A का power 20 निकालो, A का power 20 निकालते हो, यह तो 1 का 1 रहे जाएगा, बाकी यह 0, 0, 0, यहाँ से आप 2 का power 20 लिखोगे, 0, और यह even है, even की time में यहाँ 0 होगा, यहाँ 0 और यह हो जाएगा 1, plus alpha A का power 19, ठीक है, तो alpha भी multiply करना है, तो यहाँ alpha, 0, 0, 0, alpha इंटू 2 का power 19, 0, अब की बार odd है, तो यह हो जाएगा 3, 0, और alpha इंटू, minus 1 का power 19, यानि की minus alpha, plus beta A, यह तो काफी simple है, normal आप अपने A में beta, तो यह beta 0, 0, 0, 2 beta, फिर आपका आजाएगा 0, यह आजाएगा आपका 3 beta, अच्छा, यहाँ 3 alpha भी तो होगा न, alpha से भी यह multiply कर रहे है, 3 beta और यह आपका 0, और यह minus 1 ही रहेगा, क्योंकि odd है, अपना A का power 1 odd है, तो minus beta, इसका value कित्ता दिया गया है, 100, 100, 040, 001, तो मुझे क्या-क्या relation मिल रहा है, एक relation मिल रहा है, कि 1 प्लस alpha प्लस beta इक्वल्स टू 1, यह 1 से 1 गया है, मतलब alpha प्लस beta इक्वल्स टू 0, तो alpha equals to minus beta, एक relation मुझे यह मिल गया, एक relation यहाँ से मिल रहा है, 2 का power 20, प्लस alpha 2 का power 19, प्लस 2 बीटा इक्वल्स टू, प्लस 2 बीटा इक्वल्स टू 4, यहाँ से 4 को मैं लिख सकता हूँ, 2 का square, 2 square को अगर मैं इधर लेकर रहा हूँ, तो 2 का power 20, minus 2 का square, प्लस alpha 2 का power 19, और बीटा की जग़ा मैं minus alpha लिख सकता हूँ, जो जगा minus 2 alpha equals to 0, यहाँ से मैं 2 square अगर common लोग, तो आपने पास आगा 2 का power 80, minus 1, ठीक है, और यहाँ से अपने पास आने वाला है, यहाँ से मैं अगर common ले लोग, 2 alpha plus 2 alpha तो आजाएगा 2 का power 80, minus 1, यह हो जाएगा आपके पास 2 square plus 2 alpha, 2 का power 80, minus 1 equals to 0, यह तो 0 हो नहीं सकता, मतलब जाहिट सा बात है, यह 0 रहा होगा, तो 2 square plus 2 alpha equals to 0, 2 plus alpha equals to 0, alpha equals to minus 2, तो बीटा क्या हो जाएगा, इसका negative मतलब 2, तो पूछा क्या गया है, बीटा minus alpha, यानि की 2 minus minus 2 equals to 4, 28 का option, 28 का answer है 4, चलो question number 29 की तरफ अगर बढ़ें, तो अपने पास A matrix दिया गया है, B matrix दिया गया है, और बोला गया है, A equals to XB है भी है, A equals to XB दिया गया है, इसके बाद क्या, इसके बाद अपना X का value दिया गया है, ठीक है, X का अपना, एक matrix का value दिया गया है, कि अपने पास एक real number है, A1 square plus A2 square का value दिया गया है, ठीक है, A1 square plus A2 square का value दिया गया है, equals to 2 by 3 b1 square plus b2 square और उसके बाद ये condition है कि अपने पास ये value तो नहीं है then the value of k is then k का value पुछा है तो सबसे पहले देखो याद मैं क्या मुझे यहां क्या दिख रहा है कि एक relation ये दिख रहा है जिसमें x का value given है a और b अपने-पने कुछ variables के term में लिए लिखा हुआ है तो एक तरीके से मुझे a, x और b का कुछ-कुछ value पता है तो इनके बीच मैं expand करके multiply करें कुछ relation निकाल सकता हूँ तो मैं इसमें आपका ये a, x और a, b और x का value पुट करूँगा तो ये तीन प्लस चार ये चार चीज़ होगा काम तो मेरा होगी अब उसके बाद इस relation के form में लाने की कोसिस करूँगा that's it और उसके बाद k का value calculate करूँगा तो मुझे दो step में काम करना है सबसे पहले इसमें सभी values को पुट करना है a, b और x का उसके बाद ये relation लेकर आना है दूसरा step है फिर उसके बाद cake value find करना है देखते हैं कैसे करेंगे तो a क्या a equals to xb ठीक है a क्या आपने पास a1 a2 x क्या है 1 by under root 3 है ना तो 1 by under root 3 minus 1 by under root 3 1 by under root 3 k by under root 3 b क्या है b1 b2 b है अपने पास b1 b2 ठीक है भईया अब यहां से मैं a1 a2 का अगर exact value निकाल पाऊं कैसे relate करके तो पहले मैं multiply कर देता हूँ तो यह हो जाएगा b1 by under root 3 फिर minus b2 by under root 3 तो b1 minus b2 by under root 3 इसके लिए क्या हो जाएगा अब इधर यहां तो कुछ term है नहीं term होगा नहीं आपका क्यूं नहीं होगा भहिया यह क्यूंकि नहीं होगा यह आपका कॉंझा matrix है यह आपका 2 cross 2 matrix यह आपका 2 cross 1 matrix यह दोनों सेम है तो final multiply होने के बाद order आयागा 2 into 1 मतलब यही order होगा जो आपका इस matrix का है 2 into 1 order होगा मतलब column एक ही होगा दो रो होगा तो अब यहाँ वाला value find कर लेते हैं यह क्या होगा यह b1 root 3 plus kb2 root 3 तो एक तरीके से आपको a1 का value मिल गया b1 minus b2 by under root 3 a2 का value मिल गया b1 plus kb2 by under root 3 अब यहाँ से मैं इस relation में values put करने की try कर सकता हूँ मुझे a1 square और a2 square का value चाहिए ठीक है a1 square और a2 square a1 square equals to this equals to b1 square plus b2 square minus 2 b1 b2 by 3 इसे क्या लिखो के b1 square plus k square b2 square plus 2 b1 kb2 ठीक है इतना दिया गया है इतना आपने पास divided by 3 यह इसके square का value basically अब इन दोनों का sum ठीक है a1 square plus a2 square का sum दिया गया है 2 by 3 b1 square plus b2 square के बराबर यानी कि इन दोनों को sum कर लो तो by 3 तो नीचे में common रहना है by 3 इन दोनों को अगर मैं sum कर लो by 3 नीचे common रहेगा b1 square b1 square 2 b1 square ठीक है b2 square और यह plus अपका k square plus 1 b2 square ठीक है यहां से मैं अगर plus 2 b1 b2 अगर common ले लू तो k minus 1 यह आपने पास k minus 1 इसका पूरा final value क्या दिया गया है अपने पास 2 by 3 b1 square plus b2 square 3 से 3 जाएगा यह है यह मैंने क्या लिखा है यह दोनों जो आया था अपने पास term इन दोनों का पास sum ही तो किया यह a1 square plus a2 square का sum ही तो किया है और यह a1 square plus a2 square का value अल्रेडी पहले से दिया हुआ है तो इन दोनों को पास मैंने equate किया है यह 3 3 कटा तो इससे आप expand कर के लिख सकते हो 2 b1 square plus 2 b2 square यहां से यह कट चुगा था अब यह 2 b1 square 2 b1 square इधर इधर से आप cancel कर सकते हो वैल्यू निकालो तो k square equals to 1 आएगा k equals to plus minus 1 यहां से अगर value निकालो k equals to 1 आएगा तो दो condition से एक जगा 1 और minus 1 भी आया लेकिन यहां सिर्फ 1 आया तो दोनों के से common 1 लेंगे आपका आंसर है 29 का वन 29 का option नंबर एक option नहीं आंसर एक क्वेस्चन नंबर 30 के उपर आएं तो हमारे पास यह काफी tricky question है अगर आप ध्यान से पढ़ो इस question में क्या बोला है कि हमारे पास a का value मतलब a का value आपका a b c d कुछ दिया गया है ठीक है matrix है और b अपना alpha beta है अब बोला गया है a b equals to b ठीक है एक relation दिया गया है ठीक relation अपने पास यह भी है a plus d equals to 2021 तो दिन a d minus b c पुछा गया है अब trick यहाँ पर यह है कई लोग बोलेंगे भाईया कि a d minus b c तो अपने पास सिर्फ a का determinant ही तो है ध्यान से देखिए अगर अगर a का determinant मुझे लेना हो तो क्या होगा a d minus b c मतलब मुझे determinant of a का value पूछ रहा है ठीक है यहाँ तक क्यों आप सही हो बिलकुर आपको determinant a का value ही पूछ रहा है लेकिन अब हो क्या करेंगे वह यह relation दिया गया अगर मैं इसमें ऐसा कर दूं कि a b equals to b दोनों साइट अगर determinant ले अभी अब गलती कर रहे हो क्या गलती कर रहे हो मैं बताऊंगा अगर मैं ऐसा कर दूं तो गलती क्या हो ना पहले स्टुडेंट सोचेंगे यहां तक सही है इससे मैं लिख दूंगा फिर दोनों को ब्रेक कर दूंगा determinant of a determinant of b equals to determinant of b अब यह दोनों तो नॉर्मल नंबर होते है न अपने पास नॉर्मल नंबर होते तो दूनों काट देंगे ठीक है क्योंकि नॉन जीरो दिया भी गया है तो इस दूनों काट देंगे अब बचेगा determinant a equals to 1 तो determinant a equals to determinant a ही पूछा गया था तो final answer 1 होगो लेगिन यहीं पर answer की ऐसे दिख रहा है जहां से देखतो 2020 है यह गलत क्या किया हम नहीं इसमें कि मैं बताउंगा आप गलती क्या कर रहे हूं देको सबसे पहली बात आप यह कर ही नहीं सकते यह करने का मतलब प्याप determinant a von नेकाल देंगे but यहां फस्स जाओगे यह डिटर्मिनेंट वाला question ही नहीं है मतलब यह नॉर्मल ऐसा simple determinant वाला question नहीं कि अभी आपका यूज यही रिलेशन होगा लेकिन इस relation को हम determinant के form में नहीं use करेंगे हम क्या गरेंगे a b एक्वल हुट टू b दिया गया इससे बी इंटू आई लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं मैं चाहतो इससे आई इंटू भी लिखूं क्यूं कॉमन लेने मुझे आसानी होगी ठीक है जब इधर एबी एक्वल एबी माइनस आई भी लिखूंगा ना इधर नल मैट्रिक्स बचेगा तो यहां मुझे वी कॉमन लेने में बड़ी आसानी होगी ठीक है अब जितना नेट पे सर्च करोगे न सीधा आपको यही सॉल्यूशन सीधा यहां से सॉल्यूशन देना चालू कर देंगे कि ऐसी बनाएंगी लेकिन स्टुडेंस के पहले थॉर्ट प्रोसेस में कई स्टुनेंस का आएगा वहीं इसका सीधा डिटॉमिनेंट ले ल हो सकता है और एक भी हो सकता है और एंटिये ने बोल दिया कि 2020 सही होगा और मैं एक लगा के बैठा हूं तो मेरा गलत काट दिया उसने लेकिन मैंने भी तो सही किया लेकिन आपने सही किया ही नहीं दोस्त इसका डिटर्मेंट आप नहीं ले सकते हैं तो कई स्टुन्स को प अपने पास A-I into B equals to null matrix दिया गया है तो या तो ये एक null matrix होगा या तो ये एक null matrix होगा या दोनों null matrix कुछ भी हो सकता तो पहरे ही बोल दिया गया है कि हमारा B तो एक null matrix नहीं है B अपने पास null matrix नहीं है यानि कि A-I हमारे पास null matrix है कि अब A-I क्यूंकि A भी हमारे पास एक square matrix है और I आप लोगे यहाँ पर I हम लेंगे 2 cross 2 अला अपना तो यहाँ पर हमारे पास I भी एक आपका null matrix I भी आपका 2 cross 2 matrix है AB आपका 2 cross 2 IB आपका 2 cross 2 तो यह हो गया आपकी पास एक square matrix तो यहाँ से अब आप लोगे ना तो इसका determinant ले सकते हुआ कि A माइनस आई का determinant निकालो कि A माइनस आई का हो जाएगार A माइनस वन देखो न क्या दिया गया है A का value दिया गया A B C D माइनस आई करना 1 0 0 1 A माइनस 1 B C D माइनस 1 तो यह हो जाएगा आपने पास इन दोनों को मल्टिप्लाई करो A माइनस 1 D माइनस 1 माइनस B C मल्टिप्लाई करो A D माइनस D माइनस A माइनस B C आपके पास यह भी तमाएगा प्लस 1 यह भी तो मल्टिप्लाई होगा प्लस 1 और यह determinant अपने पास कितना आएगा, a-i का determinant 0 null matrix का determinant 0 हो था तो इसे आप 0 लिख दोगे ad-bc ये पूछा गया इन दोना गेम हो गया अब ये देखो minus d plus a या फिर इसे आप a plus d लिख दो plus 1 equals to 0 ad-bc equals to a plus d minus 1 a plus d का value कितना दिया गया है 2021 minus 1 होगे 2020 तो इस तरीके से हमारे पास 2020 आया है ध्यान से देखो हर जगा में ऐसे determinant नहीं निकाल सकते conditions भी check करनी पड़ती है अब लास्ट question हमारे matrices chapter का तो let i be an identity matrix अपने पास है 2 cross 2 मतलब i ये दिया गया है अपने पास और p अपने पास ये दिया गया है अब finally बोला है कि p का power n जो है अपने पास ये 5i minus 8p है यानि कि 5i क्या हो जाएगा 5, 0, 0, 5 minus 8p 8 से multiply करो 16 minus 8, 40 minus 24 कित्ता हो जाएगा minus 11 8 ये हो जाएगा आपके पास minus 40 और यहां हो जाएगा 29 तो p का power n इस इक्वल्स टो इतना दिया गया है तो अब आप p का power 1 तो हो नहीं सकता n का value पूछा है बेसी करने ठीक है कर कोई नहीं जब दिया ही किया सोरी इंटीजर नहीं है आपका दिमाग रहता है ये आपका एक normal natural number है तो 1, 2, 3 लगाके ही हम चेक करते हैं तो पहली बात p का power 1 नहीं हो सकता है क्योंकि p का power 1 तो यह है जो कि इसके बराबर नहीं है बारी बारी से चेक करना पड़ेगा p का power n क्या दिया गया है minus 11, 8, minus 40, 29 p का power 1 है 2, minus 1, 5, minus 3 तो p का square अगर मैं निकालने कोशिस करूँ 2, minus 1, 5, minus 3 चार चार मैं यह हो जाएगा minus 1 ठीक ना, 2 into 2, minus 5, 4, minus 5, minus 1 यहां से जाओ तो minus 2, plus 3 हो जाएगा 1 minus 2 ठीक है, यह क्या है minus 2, plus 3, 1 फिर यहां से जाओ तो पास गुने तो 10 कुछ कर रहे हैं, p square तो हो गया, p3 अभी भी काफी बड़ा नम्मर लग रहा है, हमारे पास यह pn काफी बड़ा है, p square तो p3 होने चांसेज कम हैं, तो सीधा p4, बतला p square into p square करके देखते हैं, अभी भी आता है कि नहीं तो minus 1, 1 minus 5, 4 1 minus 5, 4 minus 1 into minus 1 होता अपने पास 1 और यह minus 5 हो गया, minus 4 ठीक है, अब इसके बाद minus 1 into 1 हो गया, minus 1 1 into 4 हो गया, 4 equals to 3, यह हो गया 3 minus 5 into minus 5 हो गया, 5 और यह हो गया, minus 20 हो गया, अपने पास, minus 15 यहां से जाओ तो, minus 5 plus 16, यह हो जागा, आपके पास 11 यही है ना, minus 5 plus 16 हो गया, 11 pk power 4, pk power 5 भी इतनी जल्दी नहीं लग रहा है लेकिन pk power 6 अगर निकाल के देखें मतलब इतना जल्दी अचानक से minus 4 से minus 11 तो नहीं पहुंच जाएगा, minus 15 minus 40, लेकिन जादा भी आगे नहीं बढ़ेंगे pk power 6 निकाल के देखते है, आनि कि pk power 4 into pk power 2 तो pk power 4 क्या, minus 4, 3, minus 15, 11 और pk power 2 क्या है minus 1, 1, minus 5, 4 minus 4 गुने minus 1 हो जाएगा, अपने पास 4 और 3, minus 15 हो जाएगा, minus 15 हो गया, minus 11 अब मुझे थोड़ा से short short लगने लगा है, कि यह अब आपका बंट रखी minus 11, minus 11 पहला term मैच कर गया दूसरा term देखते है, minus 4 गुने 1, minus 4 और 3 गुने 4 प्लस 12 यह हो गया, 8 दूसरा term भी मैच कर गया minus 15, minus 1 हो गया, 15 ठीक, यह हो गया आपका 15 और यहाँ से 11, minus 5 इक कुश्टों, minus 5 पहला हो गया, minus 40 यह भी मैच कर गया, minus 15 और यहाँ से plus 44 ठीक है, यह हो गया आपका 29 तो हमारा actually यह दोनों मैच कर गया मतलब, peak up over n equals to, peak up over 6 तो n equals to 6 31 का option number 6, option नहीं यार, बार बार option बोदे रहो, answer 6 तो इसी के साथ हमारा matrices chapter भी खत्म होता है अब हमारा चार चाप्टर खत्म हो चुका है, कौनकों से चाप्टर खत्म हो चुका है भी या quadratic equations, sequence and series, determinants and FOM, fundamental of mathematics और matrices अगला चाप्टर मारा permutation and combination का होगा चार चाप्टर हमने खत्म कर लिया, total आप अगर देखो, तो हमारे पास 30 चाप्टर कवर कर देखें पहले आप चाप्टर 1 से 10 का list देख लो देख लिया, इसी sequence में जा रहे, फिर 11 से 20 तक का, then 21 से 30 तक का आप देख सकते हो इसी sequence में जा रहे, आप बस question practice करते रही है और अगर theory वगेरा आप बूल रहे हो तो per chapter 1 video, विल्कुल scratch से 12-20 से आपका chapter का मतलब क्या है वहाँ से लेकर आपका end-to-end boards level पर जितने आपके NCRT के आपके example questions, सब कुछ practice में आने करा रहा है सिर्फ एक वीडियो में per chapter कुछ वीडियो देख गंटे, दो घंटे कभ मिलेगा, तो rarely कुछ chapters 2-3 गंटे के आसपास भी गए हैं इतने में सब कुछ हो जाएगा, आपका basics छोड़ो boards level पर सब कुछ हो जाएगा, उसके बाद अगर theory अगर नहीं हो रहें तो उन series को जाकर check out करिए, हैं हमारा NCRT board series है और उसके बाद आप भी जैमेन के साथ continue कर सकते हो, फिलाल आज की इस वीडियो में इतना ही, thank you for watching this video, good bye आज़ी, wish you all the best for future, enjoy your journey